हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम parametric फंक्शन का डेरिवेटिव कैसे कैलकुलेट करना है उसके बारे में लर्न करेंगे। लेकिन उसके पहले मैं कुछ चीज़ें रिवाइज करना चाहूँगा। देखो, हमने ना अभी तक जो डेरिवेटिव निकाले हैं वो दो टाइप के फंक्शन के डेरिवेटिव निकाले हैं। उसमें पहला एक टाइप था जिसमें function y is equal to f of x के फॉर्म में दिया होता था। यानी एग्जाम्पल लेता हूँ, like y is equal to x square plus e to the power x। इस फॉर्म में फंक्शन दिया है, इसका मतलब y को directly in terms of x दिया होता था and they are asking about find the derivative of y with respect to x। तो ये बहुत कॉमन चीज़ है, ये हमने ऑलमोस्ट सारे एग्जाम्पल्स में यही देखा है। दूसरा एक हमने टाइप देखा था जिसमें y को इन टर्म्स ऑफ x नहीं दिया होता था, लेकिन उनके बीच कुछ इस, इस टाइप का रिलेशन दिया होता था। उसका एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, like x cube plus y cube plus x y is equal to zero. ठीक है, इस टाइप का फंक्शन। तो पहली केस में फंक्शन को बोला जाता है एक्सप्लिसिट फंक्शन, दूसरे केस में इस टाइप के फंक्शन को बोला जाता है इम्प्लिसिट फंक्शन। इम्प्लिसिट फंक्शन। तो ये दोनों के दोनों केसेस हमने लर्न किए हैं, लेकिन हमेशा फंक्शन इन दोनों के फॉर्म में दिया होगा ऐसी भी कोई बात नहीं है। ठीक है, कभी-कभी क्या होगा कि आपको x की वैल्यू दी होगी इन टर्म्स ऑफ t, तो मैं इसको लिखता हूँ x is equal to function of t, उसको लिखा है मैंने x is equal to phi of t and y is equal to psi of t, यानी y भी एक फंक्शन के फॉर्म में दिया है, वो भी t का फंक्शन है। ठीक है, और दोनों ना सेम वेरिएबल में दिए है t में। ठीक है, इस केसेस में हम बोलते हैं x and y are the parametric function of variable t and t is called as a parameter. Particular example लेते हैं, देखो तो डाउट नहीं रहेगा कुछ। X is equal to t लिया, y is equal to t square लिया एंड पूछा है हमें find dy by d x। अब देखो प्रॉब्लम क्या है, ना y को x में दिया है ना x को y में दिया है, और वो पूछ रहे हैं y का डेरिवेटिव निकालो विथ रिस्पेक्ट टू x, कैसे होगा ये। ठीक है, हमें x y में नहीं दिया है ना y x में दिया है ना उनके बीच कुछ रिलेशन दिया है, तो हम dy by d x directly calculate नहीं कर सकते, ये हमें पता है। लेकिन x को दिया है इन टर्म्स ऑफ t, यानी t ही दिया है, तो हम x का डेरिवेटिव निकाल सकते हैं विथ रिस्पेक्ट टू t, वो आएगा वन। y दिया है t square, हम y का डेरिवेटिव निकाल सकते हैं विथ रिस्पेक्ट टू t, तो ये आएगा टू टी। ठीक है, अब आपको प्रॉब्लम हो सकता है कि देखो आपको ये आदत क्या है, हमें आदत क्या है, y दिया होता है x में और डिफ्रेंशिएट करते हैं हम y को विथ रिस्पेक्ट टू x में, तो अब यहाँ x दिया है t में और x का डेरिवेटिव निकालना है with respect to t, y दिया है t में, y का डेरिवेटिव निकालना है विथ रिस्पेक्ट टू t। तो इन केसेस में जनरली यदि आपकी इनिशियल स्टेज है या आपको कन्फ्यूजन हो रहा है तो आप टेम्पररी यदि y को डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं विथ रिस्पेक्ट टू t, तो t की जगह x imagine कर सकते हो, एंड बाद में x की जगह t substitute कर सकते हो। सिमिलरली यहाँ x की जगह y imagine कर सकते हो, t की जगह x imagine कर सकते हो, dy by D x निकाल सकते हो और बाद में पुट कर सकते हो y की जगह x and t की जगह x की जगह t। ठीक है, तो ये सिंपल चीज़ है, लेकिन ये बस इनिशियल स्टेज में होना चाहिए, बाद में तो आपको तुरंत समझ में आनी चाहिए चीज़ें। अब dy by D T है हमारे पास, d x by d t है, हमें पूछा क्या है dy by D x. तो मैं क्या करता हूँ, देखो हमारे पास dy by D T है, d x by d t है, तो मैं dy by D x निकालना है तो मैं इस dy by D T को डिवाइड करता हूँ d x by d t से। तो ये वैल्यू क्या बनेगी, d y by d t, d x by d t ऊपर आएगा तो ये बनेगा d t by d x, d t d t will get cancel, so this becomes d y by d x. Simple चीज़ है। इसका ही मतलब यदि देखो x को t के फॉर्म में दिया है, यानी फंक्शन ऑफ t दिया है, y is a function of t दिया है, तो dy by D x आएगा dy by d t upon d x by d t. तो इस फॉर्मूले को याद रखना है और अप्लाई करना है। तो ऊपर वाली केस में dy by D T कितना है हमारा two t, d x by d t है वन, तो फाइनल आंसर आएगा two t. So it is very simple example. ठीक है, तो देखो अभी तो ये हमने समझ लिया, और थोड़ा ना मुश्किल एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, इससे थोड़ा मुश्किल, ज़्यादा मुश्किल नहीं। देखो x is equal to A t square दिया है, y is equal to two A t दिया है, और वो पूछ रहे हैं find d y by d x, d y by d x पूछा है हमें। अब देखो माइंड में बड़ा क्लियर चाहिए, dy by D x का फॉर्मूला आएगा d y by d t upon d x by d t, formula याद ही चाहिए। अब y का डेरिवेटिव निकालो with respect to t, x का डेरिवेटिव निकालो विथ रिस्पेक्ट टू t, तो y दिया हमें टू ए टी, तो y का डेरिवेटिव आएगा with respect to t is two a. ये सिंपल है। X दिया है ए टी स्क्वायर, x का डेरिवेटिव आएगा with respect to t is two a t. Now substitute करो, so this implies dy by d x is equal to dy by d t की वैल्यू पुट करो two a, d x by d t की वैल्यू पुट करो two a t, two a two a will get cancel, कितना बचेगा वन बाई टी। तो ये बहुत सिंपल चीज़ है parametric फंक्शन का डेरिवेटिव निकालना। लेकिन देखो एक मैं बात बताना चाहूँगा, यहाँ मैंने डेरिवेटिव डायरेक्टली लिखे हैं, y का derivative with respect to t two a आएगा, x का derivative with respect to t two a t आएगा। अब ये कैसे आते हैं वो सारी बेसिक चीज़ें हैं, बेसिक डेरिवेटिव आपको आने चाहिए, तभी आपने पैरामेट्रिक फंक्शन का डेरिवेटिव निकालने को लर्न करने को लेना है। ठीक है, तो ये सारे बेसिक डेरिवेटिव है। टी स्क्वायर का डेरिवेटिव कैसे आता है, बाय यूजिंग पावर फंक्शन का डेरिवेटिव कितना होता है, n x to the power n minus one का फॉर्मूला, यदि कांस्टेंट दिया है तो उसको हम डेरिवेटिव के बाहर निकाल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको पता चाहिए। और एक एग्जाम्पल लेता हूँ, अब थोड़ा ना मुश्किल एग्जाम्पल लेता हूँ, मुश्किल यानी मुश्किल है ही नहीं, लेकिन बस थोड़ा दिखने में मुश्किल है। Find d y by d x, x दिया है cos cube t, a cos cube t, y दिया है ए साइन क्यूब टी। ठीक है, d y by d x निकालना है, माइंड में बड़ा फॉर्मूला क्लियर चाहिए। D y by d x is nothing but d y by d t upon d x by d t. तो पहले d y by d t calculate करो, उसके बाद d x by d t calculate करो और सब्सटीट्यूट कर दो, काम बन जाएगा। तो देखो y is equal to a sine cube t दिया है, डेरिवेटिव क्या आएगा, d y by d t is nothing but a into derivative of sine cube t. अब देखो a मैंने बाहर लिया क्योंकि कांस्टेंट है, ठीक है, वो तो सिंपल हमारा फर्स्ट रूल था, यदि कांस्टेंट है स्केलर मल्टीप्लिकेशन में फंक्शन दिया है तो हम कांस्टेंट को बाहर निकाल सकते हैं और बचे हुए फंक्शन को डिफरेंशिएट कर सकते हैं। अब this is nothing but derivative, sine cube t का डेरिवेटिव कितना आएगा, three sine square t into sine t का डेरिवेटिव कितना आता है, कॉस टी। ये कंपोजिट फंक्शन में हमने लर्न किया था, तो यही ये भी आपको पता चाहिए। उसके बाद x दिया है हमें ए कॉस क्यूब टी और हमें निकालना है d x by d t. तो again same logic, d x by d t is nothing but a बाहर आ गया तो डिफ्रेंशिएट करना है कॉस क्यूब टी को with respect to t. Again cos cube t का डेरिवेटिव आएगा three cos square t into cos square का डेरिवेटिव माइनस साइन टी। ठीक है, तो ये हमें d x by d t मिल गया, d y by d t मिल गया, तो हमारा d y by d x आएगा। D y by d t कितना है हमारा, a three sine square t into cos t upon d x by d t कितना है, a minus three cos square t into sine t. तो देखो अभी एक sine t sine t cancel हो जाएगा, एक cos t cos t cancel हो जाएगा, three three cancel, a a cancel, तो ये कितना बचेगा, minus of sine t upon cos t. So this is nothing but minus tan t. अब देखो यहाँ जो मैं डेरिवेटिव निकाल रहा हूँ, मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि आपको कंपोजिट फंक्शन का डेरिवेटिव आ रहा है, आपको बेसिक डेरिवेटिव्स आ रहे हैं, तो मैं यहाँ डायरेक्टली, इसीलिए मैं डायरेक्टली डेरिवेटिव्स कैलकुलेट कर रहा हूँ। अब क्वेश्चन अराइज होता है, क्या हमेशा एक्स टी में दिया होगा? जरूरी नहीं। एग्जाम्पल लेते देखो, x is equal to a cos theta, y is equal to b sine theta दिया है, एंड अब पूछा है हमें d y by d x निकालो, find d y by d x. Problem simple है, लेकिन बस पैरामीटर चेंज किया है। अभी तक हमने जो देखा था थीटा की जगह, अभी तक हमने जो देखा था x को t के फॉर्म में दिया होता था, y को t के फॉर्म में दिया होता था, यहाँ एक t की जगह थीटा दिया है बस। तो हमारा d y by d x का जो फॉर्मूला होगा उसमें बस इतना ही चेंज होगा, y का डेरिवेटिव निकालना है with respect to theta and x का डेरिवेटिव निकालना है with respect to theta and d y by d theta को डिफ्रेंशिएट करना है, sorry and d y by d theta को डिवाइड करना है d x by d theta से, लॉजिक सेम रहेगा। ठीक है, uh, तो ये हम कैलकुलेट करके देखते हैं।
तो गिवन क्या है हमें, x is equal to a cos theta, तो d x by d theta आएगा, कॉस थीटा का डेरिवेटिव आता है माइनस साइन थीटा, तो ये बनेगा minus a sine theta. Y दिया है बी साइन थीटा, इसका मतलब y का डेरिवेटिव निकाला विथ रिस्पेक्ट टू थीटा, तो ये आएगा बी कॉस थीटा, क्योंकि साइन थीटा का डेरिवेटिव आएगा कॉस थीटा। तो ये d y by d x कितना बनेगा हमारा, d y by d theta, तो आएगा minus a sine theta, sorry d y by d theta की वैल्यू है हमारी b cos theta and d x by d theta की वैल्यू है हमारी माइनस ए साइन थीटा। तो ये बनेगा minus b by a cos by sine कितना होता है cot theta. So this is our final answer. तो ये बहुत सिंपल चीज़ें हैं, पैरा-, पैरामीटर कुछ भी दिया हो उससे कुछ आंसर में फ़र्क नहीं पड़ेगा। पैरामीटर जो दिया है वो हमें यूज़ करना है, टी दिया है तो टी यूज़ करना है, थीटा दिया है तो थीटा यूज़ करना है, गैमा दिया है तो गैमा यूज़ करना है, जेड दिया है तो जेड यूज़ करना है। जो पैरामीटर दिया है वो हम पैरामीटर यूज़ करेंगे। लेकिन 99.99% दो ही पैरामीटर यूज़ किए जाते हैं, एक तो एक्स को टी में दिया होता है, वाई को टी में दिया होता है या थीटा में दिया होगा। तो this is all about parametric function. हम इससे भी ज़्यादा कुछ एग्जाम्पल सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मेथड इज सेम, ठीक है। अ, तो ये हो गया पैरामेट्रिक इक्वेशन के बारे में, डेरिवेटिव ऑफ पैरामेट्रिक इक्वेशन के बारे में। Thank you.